Interfascicular cambium, interfascicular cambium मतलब कि जो, अ, वेस्कुलर टिश्यूज जाइलम और फ्लोएम के बीच में होती है। अगर अपन वेस्कुलर टिश्यू की बात करें तो ये वेस्कुलर टिश्यू, ये पिथ पेरिसाइकल, ये वेस्कुलर टिश्यू हम यहाँ पर बना सकते हैं। तो वेस्कुलर टिश्यू के बीच में जो होती है interfascicular cambium is formed as a result of de-differentiation. तो बिल्कुल सही बात है, de-differentiation, de-differentiation हम किसे बोलेंगे? तो हमारे पास सबसे पहले होता है प्राइमरी मेरिस्टेम। प्राइमरी मेरिस्टेम में डिफरेंशिएशन जो है वो होता है और इससे हमारे पास बनता है प्राइमरी परमानेंट टिश्यू। और प्राइमरी परमानेंट टिश्यू में de-differentiation जब होता है तो उससे हमारे पास बनता है सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। और यहाँ अगर अपन बात करें Interfascicular cambium तो ये इसी को शो करता है। तो ये de-differentiation से बनता है, बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये जो है असर्शन वो सही है। Interfascicular cambium is developed from primary meristem due to structural and functional changes. हमने अभी थोड़ी देर ब-, पहले बात करी कि प्राइमरी परमानेंट टिश्यू से जो है वो फॉर्म होता है सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, बोले तो Interfascicular cambium. लेकिन यहाँ पर ये बोलता है क्वेश्चन जो है वो बोल रहा है प्राइमरी मेरिस्टेम, तो प्राइमरी मेरिस्टेम से नहीं बनता, ये बनता है प्राइमरी परमानेंट टिश्यू से। तो जो हमारा रीजन है वो यहाँ पे गलत हो जाएगा, जो रीजन है वो गलत हो जाएगा। तो हमारा जो ऑप्शन वो चला जाएगा कि हमारा जो एसर्शन है वो तो सही है, no doubt, but reason is false. Okay, तो रीजन जो है वो सही नहीं होगा।